नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो आज का हमारा टॉपिक है अपवाह तंत्र झील नदियाँ एवं बांध। ये रिवीजन सीरीज चल रही है, अभी एक दो दिन ही बचे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जल ग्रहण की दृष्टि से राजस्थान में नदियों का सही क्रम बताइए। तो वो हो जाएगा बनास, लूणी, चंबल और माही नदी। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा है? तो वह है आंतरिक अपवाह तंत्र। नेक्स्ट है, लंबाई के आधार पर राजस्थान में नदियों का आरोही क्रम बताइए। लंबाई के आधार पर तो वो हो जाएगा चंबल, माही, लूणी और बनास नदी। नेक्स्ट है, निम्नांकित कथनों में से असुमेलित कथन को छांटिए। तो वो हो जाएगा निम्बारक समुदाय की पीठ प्रमुख पीठ रूपारेल नदी के किनारे स्थित है। ये असुमेलित कथन है, बाकी सही है। नेक्स्ट है, सूची वन और सूची सेकंड को सुमेलित करना है और सही कूट का चयन कीजिए। तो उद्गम स्थल और नदी, तो इस सेवर की पहाड़ी साबी नदी और कोटड़ी की पहाड़ी वो हो जाएगी काकने नदी, मनोहरपुर की पहाड़ी मेथा और उदयनाथ की पहाड़ी Ruparela. Option D is right answer. Next है, इनको भी सुमेलित करना है और सही कथन का मिलान करना है। यह सभ्यताओं व उनके विकास के स्थलों या नदियों, सभ्यता और नदी, तो इसके अंदर क्या होगा? रंग महल घग्गर नदी और गणेश्वर कांतली नदी, नोह सभ्यता रूपरेला और बागौर सभ्यता कोठारी नदी, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, लूणी नदी से संबंधित निम्नलिखित तथ्यों पर विचार करते हुए असत्य कथन छांटिए। लूनी नदी पर तो साबी नदी लूनी नदी की सहायक नदी है, तो ये असत्य कथन है। नेक्स्ट है, उद्गम से समाप्ति की ओर लूनी नदी विस्तारित जिलों का सही क्रम बताइए। तो इसमें हो जाएगा अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर और जालोर। नेक्स्ट है, किस अपवाह तंत्र की नदियां एस्चुरी या ज्वार नदमुख का निर्माण करती है? तो वो करती है अरब सागरीय अपवाह तंत्र की नदियां। नेक्स्ट है, माही की सहायक नदियों को उनके उद्गम स्थल से सुमेलित करते हुए सही कूट का चयन कीजिए। तो माही की सहायक नदियां, तो इनका हो जाएगा जाखम भंवर माता की पहाड़ी, सोम बिच्छा मेड़ा की पहाड़ी, अनास आबोर ग्राम पहाड़ी और चाप कालींजरा की पहाड़ी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, हथमती, वेतरक, स्याही, वाकल आदि किस मुख्य नदी की सहायक नदियां हैं?
तो ये सभी साबरमती की सहायक नदियाँ। नेक्स्ट है पश्चिम बनास नदी की सहायक नदियों का सही युग्म बताइए। तो इसमें हो जाएगा सूखली। नेक्स्ट है काली सिंध नदी किन दो जिलों के मध्य सीमा बनाती है? वो झालावाड़ और कोटा के मध्य। इनको सुमेलित करना है त्रिवेणी संगम और नदियां। तो इसमें हो जाएगा रामेश्वर घाट, बनास, चंबल और सीप, बेणेश्वर, सोम, माही और जाखम, और बिगोद, बनास, बेड़च और मेनाल, राजमहल, बनास, डाई और खारी नदी। नेक्स्ट है लूणी नदी की एकमात्र नदी तो जो दाईं ओर से मिलती है, तो कौन सी नदी है वो? जोजरी नदी। नेक्स्ट है कौन सी नदी राजस्थान में दक्षिण से प्रवेश करके पुनः दक्षिण की ओर जाती है? तो वो कौन सी नदी है? माही नदी। नेक्स्ट है सुमेलित कीजिए परियोजना और जिला। तो इसमें होगा पांचान बांध करौली, सोम कमला अंबा डूंगरपुर और जाखम प्रतापगढ़ और मेजा बांध भीलवाड़ा। ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है चंबल नदी किस जिला समूह से गुजरती है? तो चंबल नदी किन किन जिलों से गुजरती है? चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी और सवाई माधोपुर से। नेक्स्ट है चित्तौड़गढ़ दुर्ग किन नदियों के संगम स्थल पर बना हुआ है? तो ये बना हुआ है गंभीरी व बेड़च नदियों के संगम पर। नेक्स्ट है असत्य कथन को चाटना है निम्नलिखित में से। तो इसमें हो जाएगा सोम, माही, चंबल तीनों नदियां मिलकर बेणेश्वर धाम में त्रिवेणी संगम बनाती है। ये असत्य कथन है, तीनों को भी देख लेना सत्य कथन। नेक्स्ट है सूची वन व सूची सेकंड को मिलान कीजिए, जलप्रपात व नदियां। तो इसमें हो जाएगा चूलिया जलप्रपात चंबल नदी, भीमताल जलप्रपात मांगली नदी और मेनाल जलप्रपात मेनाल नदी और दीर जलप्रपात कुकुंद नदी। ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कथनों पर विचार कीजिए। तो इनमें से कौन सा कथन सही है और कौन सा गलत है ये बताना है अपने को। तो इसमें हो जाएगा चंबल नदी सर्वाधिक अव अवनालिका अपवर्धन करने वाली नदी है और लूणी की अधिकांशतः सहायक नदियां अरावली के पश्चिम भाग से निकलती है। बीकानेर, चूरू जिलों में कोई नदी नहीं है, याद रखना ये भी। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से असत्य कथन को छांटिए। तो असत्य कथन है इसमें चंबल नदी का राजस्थान में प्रवेश खाटू गांव बांसवाड़ा से होता है, यह असत्य कथन है।
नेक्स्ट है, बांध और नदियों को मिलान करना है, तो इसमें हो जाएगा बंद बठेरा बांध कुकुंद नदी और मोती झील बांध रूपरेला नदी, राणा प्रताप सागर बांध चंबल नदी और सोमकांद्र बांध सोम नदी। ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान भूमिगत जल बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो वो की गई वर्ष 1950 में जोधपुर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी से संबंधित है? तो खारे पानी से संबंधित है कावोद झील। नेक्स्ट है, किसके बारे में कहा जाता है कि इसका निर्माण शत्रुओं के शत्रुओं के रक्त के साफ करने के लिए किया जाता है? शानदार क्वेश्चन है। तो वो किसके लिए कहा जाता है? आना सागर झील के लिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस झील के जल का प्रयोग चमड़ा उद्योग में सर्वाधिक किया जाता है? वो है डीडवाना झील का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? वो हो जाएगा मानसागर झालावाड़। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम में शामिल राजस्थान की झीलों का सही युग्म है? तो वो हो जाएगा पुष्कर झील, फतेह सागर, मानसागर। वीडियो देखने का धन्यवाद। अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करके जाना। Thank you.